हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं स्वागत करता हूं आपका Ok Jobs की Jhatka series में। तो जैसा कि आपको पता है कि कल इससे पहले एक झटके में हमने याद करे थे प्रजामंडल, जो प्रजामंडल थे उनकी स्थापना कब हुई थी, और आज इस झटके में हम याद करने वाले कि उन प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी। देखिए बैक टू बैक दोनों वीडियो है, अगर आप दोनों इन दोनों वीडियो को, ज़्यादा की नहीं है, बस तीन तीन चार चार मिनट की होगी, अगर इन दोनों वीडियोस को आप देख लेते हैं तो आपका मज़ा ही मज़ा है। रीज़न बता देता हूँ क्यों, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है लगभग, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रतापगढ़ प्रजामंडल आंदोलन की स्थापना किसने की थी, ट्रिक के साथ बताएंगे भाई साहब, एक मिनट का टाइम देना, सारे के सारे याद हो जाएंगे, आपको भी मजा आ जाएगा, मेरे को तो आता ही है। देखो प्रतापगढ़, अमृतलाल चुन्नीलाल, अमृतलाल चुन्नीलाल, रिलेट करो, प्रताप महाराणा प्रताप, अमृत पिया था चुन्नी में छान कर, परफ्यूम लगावे चुन्नी में, अरे नहीं, अमृतलाल चुन्नीलाल प्रतापगढ़, यानी कि प्रतापगढ़ प्रजामंडल जो आंदोलन था उसकी स्थापना करी थी अमृतलाल ने और चुन्नीलाल ने। ट्रिक याद करा रहा हूं, प्रताप, महाराणा प्रताप जी ने अमृत को चुन्नी में छान कर पिया था, इस तरह से बहुत फौलादी थे वो, पता तो होगा ही आपको अगर राजस्थान की तैयारी कर रहे हो। चलो नेक्स्ट पे बढ़ता हूं। शाहपुरा, इसमें सीधी सीधी याद रखो, रमे सहा, रमे सहा। देखो अमित शाह है, याद होगा आपको अमित शाह, आप याद रखो रमेश शाह, शाहपुरा रमेश, शाहपुरा रमेश। कुशलगढ़ प्रजामंडल, भंवरलाल निगम, भंवरलाल निगम। देखो आपने रामलीला, महाभारत, एक्स वाई जेड, ये जितनी भी अपने पौराणिक धार्मिक कथाएं ये देखी होगी, उसमें एक जो गुरुजी होते हैं ना, वो शिष्य को क्या देते हैं, ऐसे हाथ करते तो बोलते चिरंजीवी भव, कुशल भव, और पता नहीं कौन कौन से भव होते हैं। तो वहां से याद करना है आपको रिलेट करके कुशल भव। मैं लिख देता हूं, यहां पे लिख देता हूं इसका कुशल भव, कुशल, कुशल भव। देखिए जो जहां पे भी आपने नोट्स बना रखे हैं वहां पे इन चीजों को लिख लीजिए, क्योंकि बार बार जब तक नहीं देखोगे ना इनको तब तक आपके ये जो नहीं बैठेगा इसमें। ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करो और प्रैक्टिस के दौरान मेरी बातों को याद करो, थोड़ा सा रिलेट करो माइंड में, और तब जैसे जैसे इनको आप इनके गो थ्रू जाओगे, back to back back to back back to back जाते ही जाओगे तो ये ऑटोमेटिकली याद होते चले जाएंगे। और एक बात बताऊं, इनका यही एक गणित है बस, बाकी कुछ नहीं है। कितने ही रटते जाओ, जब तक रिलेट नहीं करोगे, जब तक खुद से सोचोगे नहीं, जब तक इनका कुछ नहीं हो पाएगा। आप देखो बांसवाड़ा भूपेंद्र नाथ, बहुत गजब की ट्रिक है ये। देखो बाबू सोना का एक फोटो लगाया हुआ है, बाबू सोना, बाबू, लेकिन यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, बाबू, बाबू। तो अपन लिखेंगे बाबू की जगह बाबू, यानी कि बांसवाड़ा भूपेंद्र नाथ। झालावाड़, और झालावाड़ की किसने करी थी? मांगीलाल भव्य और कन्हैयालाल मित्तल। ज्यादातर ये आता है, बहुत कम चांस होते हैं, बहुत बहुत कम चांस होते हैं जब ये आता है, ठीक है। इसी को याद करवाता हूँ। देखो झालावाड़ में लावा दिख रहा है आपको, लावा, लावा, और लावा उधर फोटो में लगा हुआ है, लावा है कि नहीं? अच्छा जी, यहाँ पे आपने देखा हुआ है गीला लिखा हुआ है, तो वो गीला ही है, लावा जो है वो कैसा है, गीला है, सूखा नहीं है। तो लावा को आप याद रखेंगे गीला से, जो कि ये झालावाड़ में और मांगीलाल में। चलो नेक्स्ट पे बढ़ता हूँ। बूंदी कांतिलाल, गजब की ये फोटो लगी हुई है बुकाटी की, देखो। और ट्रिक में भी अपना क्या है, बुकाटी, बुकाटी, बुकाटी गाड़ी लगी हुई है, एक बार देख लेना, याद आ जाएगी। किशनगढ़ कांतिलाल चौथानी, देखो एक दोनों, इन दोनों को एक लिखा है, सिर्फ इसलिए लिखा है ताकि आपका जो है कंफ्यूजन दूर हो जाए, आपको कंफ्यूजन ना हो। देखो किशन ये छोटा है, ये छोटा है, ये बड़ा है, ये छोटा नाम है, ये बड़ा नाम है। मैंने ऐसे याद किया था, लेकिन आपको इससे भी अच्छे तरीके से याद करा देता हूं। किशनगढ़, किशन, कृष्ण जी भगवान, कांति चमक चेहरे की, किशन की कांति तो भाई साहब अलौकिक है, समझ रहे हो, तभी तो उसकी दीवानी है दुनिया। याद हो चुका होगा, नेक्स्ट पे लेके चलता हूँ। कोटा नयनुराम। अब देखो कोट के जो बटन होते हैं ना, उनकी जो शेप होती है वो कैसी होती है, सोचो एक बार, आया कुछ दिमाग में? बटन, बटन जैसे होते हैं कोट के बटन। नयन जो होते हैं अपने, आंख जो है वो कोट के बटन जैसी होती है। अपन बोलते हैं इन बटनों को बंद कर ले, चलो ठीक है, याद हो जाएगा, टेंशन मत लो बस आप तो। यहाँ देखो कितनी खूबसूरत सी ये फोटो लगाई हुई है हमारे टेक्निकल टीम ने, और यहाँ पे एक हड्डी है, देखो हाडोती, हाड से बोलो हड्डी और नयन से बोलो नयन, तो ये रहे नयन और ये रही हड्डी, दोनों ही अंग है, ठीक है। अच्छा, धौलपुर कृष्णदत्त पालीवाल, ज्वाला प्रसाद जिज्ञासु, गजब की ट्रिक है। धौलपुर के नाम से एक ही चीज याद आती है, बागी, बीहड़ के बागी। तो देखो बाबूजी बैठे हैं साथ में। अब एक बात बताओ, जो बचपन में अपन मूवी वूवी देखते थे तो याद आता चंबल के अगर डाकू दिख जाए तो भाई साहब मजा आ जाए। तो हम आपको दिखा देते हैं कि उस टाइम पे क्या रहता था, डाकुओं को देखने की एक जिज्ञासा रहती थी। क्या रहती थी? जिज्ञासा। जो मिलते हैं कहाँ पर? धौलपुर में। अब नहीं है, पहले की बात है। याद हो रहा होगा माइंड में सेट एकदम से। चलो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं, और नेक्स्ट पे जैसे ही बढ़ते हैं तो ये मिल जाता है ये अलवर, लवर। बस अलवर में तो लवर को याद रखो, सारा आपका उद्धार हो जाएगा, टेंशन ही मत लो, एक नंबर ए, एक परसेंट भी टेंशन मत लो। देखो लवर, अब बताओ नारायण के सामने, नारायण के सामने कोई टिकाया अभी तक लवर? आप बताओ, इतने खतरनाक लवर थे आप, याद करो आप तो बस लवर हरि नारायण, यानी कि कृष्ण जी भगवान, ठीक है जी। वैसे एक बात बता दूं, ये हरिनारायण जो है ना, मेरे मतलब मैंने कैसे याद करा है, ये जो हरिनारायण जी है इसी नाम का बंदा एक हमारे पास में है, तो मैंने उसको डायरेक्ट अपने वहां से रिलेट कर रखा है। बाकी उससे भी अच्छी ट्रिक है, लवर तो हरिनारायण ही है, बाकी तो सब मोहमाया है।
भरत, भरतपुर जो है किशनलाल जोशी, गोपीलाल यादव, मास्टर आदित्येंद्र। देखो जो मेन इंपॉर्टेंट आदमी है वो है किशनलाल जोशी। मैं बता देता हूँ भरतपुर प्रजामंडल की स्थापना जो है वो कहाँ हुई थी, रेवाड़ी में हुई थी। और किसने करी थी? किशनलाल जोशी ने करी थी, ठीक है। ये सहयोगी थे, तो याद रख लो भरतपुर की किशनलाल जोशी ने करी थी, जोश जोश में रेवड़ी खा के। क्या कहा मैंने? भरतपुर किशन, भरतपुर प्रजामंडल आंदोलन की स्थापना रेवाड़ी में करी थी। किसने करी थी? किशनलाल जोशी ने करी थी। जोश जोश में रेवड़ी खा गए थे, रेवड़ी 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 खा गए थे, और इसी वजह से भरतपुर प्रजामंडल आंदोलन की जो है स्थापना हुई थी। सिरोही वृद्धि शंकर त्रिवेदी और गोकुल भाई भट्ट। इससे पहले वाले झटके में मैंने आपको ये याद कराया था कि कौन से प्रजामंडल की स्थापना कब हुई थी, यानी कि सन कौन सी थी। तो मैंने आपको उसमें बताया था सिरोही सी सी से, यानी कि शशि शशि थरूर से बताया था मैंने, जो इसको याद करना था। देखिए इसकी स्थापना एक बार तो इन्होंने की थी, एक बार इन्होंने की थी। जो गोकुल भाई भट्ट है इनको बोला जाता है गांधी, कहाँ का? राजस्थान का, राजस्थान का गांधी। तो इसको याद करा देता हूं, इस ये तो सबको याद रहता है, मैं इसको याद करा देता हूं। एक बार देखिए वृद्धि शंकर त्रिवेदी, यहां पे देखिए सिर और रोही, मैंने इसका थोड़ा संधि विच्छेद करने की कोशिश की, संधि विच्छेद कुछ नहीं है, जस्ट इसको तोड़ा है मैंने। सिर और रोही, देखिए क्या हुआ, उसने तीन वेद पढ़े, त्रिवेदी है ना तो तीन वेद को ज्ञाता है भाई। जब उसने तीन वेद पढ़े तो उसके सर में हो गई वृद्धि। सिर बोले तो सिर और वृद्धि बोले तो वृद्धि। अब भाई तीन वेद पढ़ लिए, एक खोपड़ी में तो समाये नहीं, उसके हो गई तीन सिर, समझ रहे हो। और वृद्धि हुई जैसी वो रोही, यानी कि रोई। तो आप सिरोही से याद रखेंगे वृद्धि शंकर त्रिवेदी और गोकुल भाई भट्ट। गोकुल भाई भट्ट का तो आपको पता ही है कि कहाँ से रिलेटेड थे, सिरोही से। ये छोटा सा है, याद हो जाएगा ऐसे ही। देखिए जैसलमेर में मीठे लाल, जैसलमेर में है मीठे लाल, भाई इसकी तो आप याद ही कर लो, ये जो वर्ड है ना बस इसी से याद कर लो आप। तो यहाँ पे जल पढ़ता हूँ मैं, एक्चुअली सल की जगह पे जल पढ़ता हूँ, और जल जो है उसका वैसे तो कोई स्वाद नहीं होता, लेकिन आप मीठा समझो और याद करो बस। ये उससे भी खतरनाक है बीकानेर मगाराम वेद, भाई मैं इसको पढ़ता हूँ मद, मद पान, ठीक है ना। अब एक बात बताओ, जिस बंदे ने मदिरा का पान कर लिया वो आदमी सही रहेगा क्या? अरे वो बिक जाएगा यार, समझ रहे हो आप। यानी कि बीकानेर, बीकानेर में कौन? मगाराम वैद। कोशिश सिर्फ यही है कि आप रिलेट करो चीजों को और खोपड़ी में बैठा लो, अपने दिमाग में बैठा लो बस। नेक्स्ट पढ़ता हूँ मेवाड़, सबको याद है, अगर आपको याद नहीं है तो भाई साहब आपके अंदर कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। जयपुर कपूर चंद्र पाटनी सबको याद है, आप भी याद कर लो, फायदे में रहोगे। अब मैं एक बात बता देता हूं आपको, एक सेकंड रुकिए, पानी पी लेता हूं मैं थोड़ा सा।
देखो अब पानी पी लिया है मैंने। अब सबसे बड़ा जो कंफ्यूजन होता है ना वो इन दोनों में क्या होता है पता है, वो इनमें यही होता है कि इन्होंने करी थी। अच्छा ठीक है, इसको ना मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, अभी लंबी हो जाएगी वीडियो क्योंकि ये ट्रिक्स की वीडियो तो 10 मिनट तक चल जाएगी, क्योंकि अच्छा काफ़ी भारी टॉपिक है। तो अब मैं एक बार थोड़ा सा कर देता हूँ प्रचार। झटका सीरीज का उद्देश्य ज्ञान देना नहीं है, बिल्कुल भी एक परसेंट भी नहीं है, सिर्फ नौकरी पाना है। साम दाम दंड वेद जैसे भी मिले वैसे ले लो बस भाई, ठीक है। अच्छा अगर कोई सजेशन हो, सजेशन को क्या बोलते हैं हिंदी में मेरे को नहीं पता है, मैं लिख देता हूँ सजेशन, और स्पेलिंग भी गलत हो तो कोई बात नहीं, चलेगा, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं क्या, हिस्ट्री ऑफ राजस्थान, और वो भी याद करने के लिए। तो अगर आपको ये छोटी छोटी वीडियोस, हमारा एफर्ट्स अगर आपको पसंद आ रहा है तो लाइक सब्सक्राइब कर दिया करो यार, क्योंकि इसके कोई पैसे नहीं लगते। और क्या बोलते हैं, आपको ना कंटेंट एक नंबर का मिलेगा, इस बात की Ok Jobs की जो टीम है वो गारंटी लेती है। तो थैंक यू सो मच, बने रहिए और देखते रहिए Ok Jobs.